Welcome to Tech Expert. स्वागत है आप सभी का साइंस फनो इलेक्ट्रिक की बिल्कुल ही नई दुनिया में। दुनिया में इलेक्ट्रिक कारों का क्रेज इतना बढ़ चुका है कि हर कोई कंपनियाँ फ्यूचरिस्टिक्स और कमाल की कारें बनाने में लगी हुई है। यही वजह है कि इस सेगमेंट में कई वाहन निर्माता कंपनियाँ अपनी एक से बढ़कर एक इलेक्ट्रिक कार को ग्लोबली पेश कर रही है। पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतों के बीच लोगों का झुकाव इलेक्ट्रिक वाहनों की ओर हुआ है। लोग इलेक्ट्रिक बाइक और इलेक्ट्रिक कार खरीदने के बारे में सोचने लगे हैं। दोस्तों, अभी तक तो इलेक्ट्रिक कारों के लिए पूरे चार्जिंग स्टेशन भी नहीं बने हैं, लेकिन कंपनी ऐसी ऐसी कारें लॉन्च करने की तैयारी में है जो न कभी देखी होगी और न ही आपने इसके बारे में कोई बात सुनी होगी। दोस्तों, कुछ सालों से चीन, अमेरिका और जापान ने फ्यूचरिस्टिक इलेक्ट्रिक कारें बनाकर दुनिया को चौंका दिया था, लेकिन अब चीन, अमेरिका और जापान को चौंकाने के लिए एक इंडियन कंपनी lush ने एक ऐसी मोबिलिटी कार बनाई थी जो सिर्फ इलेक्ट्रिक से चलती थी और इस कार का फीचर भी काफी कमाल का था। तो चलिए दोस्तों, lush में क्या नए फीचर्स दिए गए थे आइए देख लेते हैं। गाइस, इस वीडियो के एंड तक देखना ताकि आप लोगों को पता चले कि Lush L1 कब मार्केट में अवेलेबल होगी और प्राइस क्या रहेगी, कैसे खरीद पाएगी या नहीं, सारी जानकारी आप लोगों को देने वाला हूं। Lush स्मार्ट इलेक्ट्रिक व्हीकल में 48 वोल्ट्स और 100 M P S lithium ion battery pack दिया गया है। कंपनी ने अपनी लिथियम आयन बैटरी को high end integrated battery management system B M S के साथ डिजाइन किया गया है। Lush L1 पहला स्मार्ट अर्बन मोबिलिटी व्हीकल है जो कि lush Motors द्वारा डिजाइन किया गया है। Lush स्मार्ट व्हीकल में आगे टू एलईडी हेडलैम्प दिए गए हैं जो बड़े कमाल के लग रहे हैं, जो इस मोबिलिटी को अट्रैक्टिव बनाते हैं। दोस्तों, खास बात यह है कि इस स्मार्ट व्हीकल में जो हेडलैम्प दिए गए हैं वो डिजिटल स्क्रीन की तरह है, जहां आपको ऊपर साइड इंडिकेटर और पार्किंग मोड डिजिटल डिस्प्ले में दिखाई देते हैं, जो काफी कमाल का है। और आगे से एक कार में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन भी मिलते हैं। दोस्तों, इस कार को आप मोबाइल ऐप की मदद से इस कार के डोर को ओपन और क्लोज भी कर सकते हैं। जैसे ही आप ओपन डोर बटन दबाएंगे तो इसके डोर ऊपर की तरफ खुलेंगे, लाइक कुछ लैम्बोर्गिनी की तरह। दोस्तों, इस कार को आप सिर्फ एक घंटे में चार्ज करने के साथ 120 किमी तक नॉन स्टॉप राइड ले सकते हैं। दोस्तों, lush कार को कम वेट और काफी ताकत के साथ कंपोजिट किया गया है। सीटिंग कैपेसिटी की बात करें तो इस व्हीकल में सिर्फ दो ही लोग सफर कर सकते हैं और इस कार को खासकर सिटी के लिए डिजाइन किया गया था। Lush कार को एक घंटे के चार्जिंग में 120 किमी तक नॉन स्टॉप राइड ले सकते हैं। Lush इलेक्ट्रिक मोबिलिटी का रियर साइड में थोड़ा बूट स्पेस दिया गया है, जहां आप अपनी ऑफिशियल वर्क के लिए फाइल भी रख सकते हो। इस कार को आप छोटी सी जगह में भी आसानी से पार्क कर सकते हो। दोस्तों, एक इलेक्ट्रिक कार है, इसलिए ना तो ये आवाज करती है और ना ही पॉल्यूशन। पावर और स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इस कार में 48 वोल्ट्स 100 एम्पीयर्स की लिथियम आयन बैटरी पैक दिया गया है। Lush इलेक्ट्रिक कार आपके हाथों के फिंगर से स्टार्ट होती है, यानी यह बायोमेट्रिक स्टार्ट मोबिलिटी है। दोस्तों, इस कार में 7 इंच का टच स्क्रीन डैशबोर्ड मिलता है। साथ ही इस मोबिलिटी में डिजिटल स्पीडोमीटर भी दिया गया है। इसके साथ ही इस मोबिलिटी में जीपीएस नेविगेशन सिस्टम होने की वजह से आप अपनी ट्रिप की जानकारी शेयर भी कर सकते हैं और इमरजेंसी पुश बटन के साथ नियर चार्जिंग स्टेशन की जानकारी भी ले सकते हैं। गाइस, कई लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि Lush smart vehicle India में कब लॉन्च होगा, अभी प्रोडक्शन में है या नहीं, और लॉन्च होगा तो कीमत क्या रहेगी। मेरे प्यारे सब्सक्राइबर्स, Lush L1 की निराशाजनक बात यह है कि इस स्मार्ट इलेक्ट्रिक व्हीकल का कंपनी ने प्रोडक्शन बंद कर दिया है। गाइस, हमने lush मोटर के फेसबुक पेज को ओपन किया तो फिलहाल ये अवेलेबल है। जहां से कंपनी को कॉल किया तो वहां से भी कोई रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। फेसबुक पेज से हमने जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट ओपन की तो कंपनी ने वो वेबसाइट भी क्लोज कर दी है। खास बात यह है कि इस स्मार्ट व्हीकल पर कंपनी ने पांच साल तक लगातार मेहनत की, अब लॉन्च होने से पहले इसे क्लोज कर दिया गया है। वर्ल्ड में जितने भी इलेक्ट्रिक व्हीकल है उसमें से इस व्हीकल को काफी अलग डिजाइन किया गया था। Lush electric smart vehicle आपके हाथों के फिंगर से ही स्टार्ट होती है, यानी अब बायोमेट्रिक स्टार्ट मोबिलिटी है। ये फीचर सिर्फ इसी कार में मौजूद था। क्या वजह होगी कि इस स्मार्ट और ढेर सारे फीचर से लेस व्हीकल के प्रोडक्शन को बंद करना पड़ा, वो कंपनी ही बता सकती है। खास बात यह भी है कि lush Motors इस स्मार्ट व्हीकल को अगर मार्केट में लाती तो ये दुनिया के कई देशों के व्हीकल को टक्कर मार सकती थी, लेकिन फिलहाल इसका प्रोडक्शन बंद कर दिया है। अगर कंपनी की तरफ से Lush L1 की कोई भी अपडेट आती है तो हम आपको बताते रहेंगे। गाइस, दुख के साथ कहना पड़ता है कि वीडियो पसंद है तो लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने हमारी चैनल Tech Expert को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। Take care, bye.